याद रखो, मेदान में हारवा इंसान तो एक बार फिर भी जीत सकता है, लेकिन मन से हारवा इंसान कभी नहीं जीत सकता। इसलिए मन के जीते जीत है, मन के हारे हार, अपने मन को कभी हारने मत देना। साल 1983 इंडियन क्रिकेट का सबसे गोल्डन एर माना जाता है क्योंकि ये वो साल था जिसमें पहली बार टीम इंडिया ने कपिल देव की कप्तानी में बंडे का वर्ड कप अपने नाम किया था ये बात इसलिए भी बड़ी हो जाती है कि इस टीम ने जिस टीम को फाइनल में हराया था वो उस वक्त की सबसे धाकर सबसे पावरकुल टीम थी वो टीम जिसने 1975, 1979 का वर्ड कप अपने नाम किया था और 1983 के वर्ड कप के फिनाले तक भी पहुँच गई थी जी हाँ में बात कर रहा हूँ वेस्ट इंडीस टीम की जिसने 1983 के पहले 20 साल तक लगातार इंटरनेशनल क्रिकेट को दो मिनिट किया था एक ऐसी टीम जिसमें विव रिचर्ट्स, मैलकम मार्शल और क्लीव लोईट जैसे खिलाडी शामिल थे ऐसी टीम को हराना कोई चोटी बात नहीं थी और उस फाइनल मैच की सबसे मज़िदार बात ये थी कि टीम इंडिया मात 183 रन पे ही ओल आउट हो गए थी यानि की वेस्ट इंडीस जैसी धाकर टीम को 60 होवर में मात 183 रनी बनाने थे लोगों को लगने लगा था कि वेस्ट इंडीस इस मैच को जीत कर लगा था तीसरा वर्ड कब अपने नाम बड़े आसानी से कर लहीं लेकिन तब किस्पत ने पल्टा खेल, खिलाडी ने दिखाया दंग और टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीस के सारे खिलाडीयों को 140 रन पे ही ओल आउट करके वर्ड कप अपने नाम कर लिया लेकिन गाइस खेल तो अब शुरू होना था West Indies की टीम को तो ये सहन ही नहीं हो रहा था कि कल के चुहे हम शेरों को हरा कैसे गए तबी West Indies के क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इंडिया के साथ 6 वंडे और 6 test मैजख खेलने का प्रस्ताव रखा और इंडियन टीम को चैलेंज गया उन्होंने ये सोचा कि इंडियन टीम को इंडिया की ही सरजमीन पर हरा कर हम ये साबित करेंगे कि तीम इंडिया ने वर्ट अप तुक्के से जीता है और इसी बज़े से West Indies ने अपने best खिलाड़ी इस टूर के लिए भीजे West Indies की टीम ने One Day Series के 6 के 6 मैच टीम इंडिया को बुरी तरीके से हराई जिसमेंसे कुछ मैच तो टीम इंडिया 150 से जादा रनों से हारी टीम इंडिया पुरी तरीके से हार गई उसके बाद मीडिया पीछे पड़ गई मीडिया में छपने लगा कि टीम इंडिया तुक्के से वर्टक जीती है और असली चेंपियन West Indies ही है अब इसके बाद दो रस्ते थे या तो टीम इंडिया हार मानकर बैट जाती या कमबैक करती BCCI ने इसके लिए टीम इंडिया की काउंसलिंग शुरू की हर एक खिलाडी की काउंसलिंग की गई और उन्हें ये समझाया गया कि तुम ही वो खिलाडी थे जिन्होंने 1983 के वर्टक को जीता था और इस टेस्सीरीज के आखरी मैच को जिस तरह से टीम इंडिया ने वेस्ट इंडिया ने वेस्ट इंडिया के मूँ से चीन का ड्रो करवाया था वो कमाल का था आखरी मैच फिरोशा कोटला मैदान पर खेला गया था जिसमें फिर से एक बार टीम इंडिया पहली पारी में पुरी तरह से फ्लोपो कर ओल आउट हो गई थी लोगों को ये लगने लगा था कि दूसरी पारी में भी टीम इंडिया लंच से पहले पहले ओल आउट होके ये मैच गवा देगी लेकिन हुआ उसका कुछ फुल्टाई दूसरी पारी के पहले ओवर में कर्टली वोल्च को सुनील गावसकर ने चार बाउंडरिया मार कर अपने इरादे जता दिये थे और जहां पर लोग सोच रहे थे कि लंच से पहले-पहले टीम इंडिया ओल आउट होकर मैच गवा देगी वहीं सुनील गावसकर ने लंच से पहले-पहले ही शतक ठोक दिया और इस मैच को इंडिया की तरफ कर दिया और इस मैच को बचाने में अपनी एक एहम भूनी का निभाई कर्टली वोल्च अपनी ओटो भाईग्रापी में इस मूवमेंट को लिखते हुए कहते हैं कि वो दिन था जब सुनील गावसकर ने अपना एटिट्यूद चेंज किया था तभी से इंडियन क्रिकेट चेंज होना शुरू हो गया था इसमें सीखने लाइक बात ये हैं कि कभी-कभी इनकी फेलियर्स का सामना करते-करते इंसान अपनी शक्तियां भूल जाता है वो ये भूल जाता है कि उसने अपने दमपर क्या-क्या अजीव किया है इन बाट केस इनकी शक्तियों को याद दिलाने का काम घर पे माता-पिता को, स्कूल में टीचर को, कंपनी मैचार को और बाकी जगा पे काउंसलर को करना होता है और जिसका कोई नहीं होता, उसका उपरवाला होता है